हेलो दोस्तों, awaaz Jamui चैनल से मैं राजीव कुमार सिंह। आज मैं हासडी में हूँ और हासडी में ऐसा शादी हुआ है कि समाज को इससे शिक्षा लेनी चाहिए और क्योंकि ये फि फिजूल में जो खर्च करते हैं उसका बचत भी होता है और ये संविधान को साक्षी मानकर शादी किए हैं। तो विशेष में हाँ सर बताइए कि क्या कहता है विशेष रूप से क्या किया आप?
धन्यवाद सर जो इस न्यूज़ को आप कवर कर रहे हैं। शादी सर हम लोग महाराजा विवाह भवन टी आर नारायणन स्कूल में 28 नवंबर 2023 को शादी किए हैं। तो हमारा जो शादी है सर किसी धार्मिक रीति रिवाज के अनुसार से नहीं हुआ है। भारतीय संसद अधिनियम उन्नीस सौ चौवन के तहत हुआ है, जिसमें यह प्रावधान है कि कोई भी दो व्यक्ति किसी अन्य जाति धर्म के लोगों के साथ बिना कोई धार्मिक प्रक्रिया को पूर्ण किए हुए शादी कर सकते हैं। तो मैंने उसी के अकॉर्डिंग किया है। मैं किसी रिलीजियस बिलीफ में बिलीव नहीं करता हूँ। मेरा खुद का एक सोच है कि जो समाज में समता समानता का बात करता है वो हमारे देश में कानून जो चलता है वो संसद और कोर्ट से चल रहा है। तो हम लोग कोर्ट और संसद के ही बातों का अनुपालन करें, क्योंकि व्यवहारिकता में जीवन में यही है। तो हमने इसी चीज़ को चुना और धर्म और पाखंड अंधविश्वास का काम नहीं किए। कोई भी धार्मिक वैदिक मंत्र जो है किसी भी काम का नहीं है व्यवहारिकता में, वो केवल एक आस्था के नाम पर और परंपरा के नाम पर ढोए जा रहे हैं। और लोगों को डर लगता है, युवा पीढ़ी के लोगों को, कि जो सदियों से चली आ रही व्यवस्था है उसके विरुद्ध हम कैसे कार्य कर सकते हैं। लेकिन कोई न किसी न किसी को कदम बढ़ाना पड़ता है। तो मैं अपने आप को सौभाग्यशाली समझता हूँ कि मैंने ये कदम बढ़ाया है।
देखिए, सबसे अच्छा काम आप की क्या किए हैं कि दहेज नहीं लिए हैं और इस समाज में रहना है तो समाज के अनुसार चलना पड़ता है और एक एकाएक सब कुछ नहीं ख़त्म कर सकते हैं। लेकिन सबसे अच्छा जितना भी आप काम किए, सबसे अच्छा काम आप क्या किए हैं कि आप दहेज नहीं लिए हैं और इस पर कुछ बोलिए।
जैसे मैंने किसी भी प्रकार का कोई इनसे कैश जो लेन देन होता है वो सब मैंने नहीं किया को, लेकिन इनके जो माता पिता हैं वो अपने बेटी को जो दे सकते हैं उपहार स्वरूप, वो सब चीज़ें अपने बेटी के लिए दिए हैं।
वो वो दहेज नहीं होता है, वो तो कभी भी कोई भी खुशी से गिफ्ट दे सकता है, वो दहेज में नहीं आता है। और आप का क्या नाम हुआ?
निशा कुमारी।
अच्छा अच्छा, आप कितने पढ़े लिखे हैं?
सर अभी एम कॉम कर रही हूँ।
अच्छा, इनका जो भी स्वभाव है या फिर जो आप कर रहे हैं तो उससे आप क्या मत खुश हैं?
यस सर मैं खुश हूँ।
देखिए, जिसमें परिवार खुश हो, पत्नी खुश हो, और क्या चाहिए। और है क्या, शादी तो रोज़ होते रहता है, लेकिन है क्या कुछ दिन छः महीने साल भर कुछ दिन के बाद रिश्ता टूट भी जाता है। लेकिन इन दोनों के मन में है कि अच्छे से रहना है, प्रेम से रहना है और संविधान संविधान मीन्स कानून को कानून को साक्षी मानकर इन्होंने शादी किया है। क्या यही ना?
हाँ।
जिसे देखिए, कोई भी अगर किसी भी प्रकार का जो व्यवस्था समाज के अंदर बनाया गया है तो उसमें अगर स्वीकारता तब होती है जब उसका व्यवहारिकता में प्रयोग होता है। तो जो वैदिक कल्चर है किसी भी धर्म का, वो व्यवहारिकता में नहीं है। जैसे कोई मंत्र अगर पढ़ दिया गया तो उस मंत्र का पूछिए कि क्या मतलब है और उससे क्या बेनिफिट है, तो कुछ हो नहीं रहा। लेकिन जो संविधान का जो तरीका है, इससे महिला जागरूक होगी, बच्चे जागरूक होंगे, अपने अधिकार से जा को समझेंगे। तो जो भी वैवाहिक जीवन में दिक्कतें पैदा होती है और जो लड़कियों को झुकना पड़ जाता है किसी किसी कारण से पुरुषवादी समाज में, इन सभी चीज़ों से लड़ने में उसका मनोबल बढ़ेगा और वो समानता के साथ व्यवहार करेंगे। उसके जो पति होंगे वो भी लड़कियों को नीच समझने का प्रयास नहीं करेंगे कि ये कहाँ जाएगी, हमारे बिना इसका जीवन सर्वाइव नहीं हो सकता है।
अच्छा, हम ऐसा कह सकते हैं क्या जैसे कि आप बोल रहे हैं कि संविधान को साक्षी मान के हमने शादी किया, तो क्या आप हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि आपने कोर्ट मैरिज किया है?
हाँ, वो एक प्रकार से समझिए कोर्ट मैरिज ही तो मैंने कानून को जब माना है तो वो कोर्ट मैरिज, वो कोर्ट में न जाकर के शादी हमने एक विवाह भवन में किया है।
अच्छा अच्छा। मेरे दोस्तों, इनका कहना है कि इन्होंने कोर्ट मैरिज किया है, संविधान को साक्षी मान के शादी किया है और फिजूल खर्ची से इन्होंने बचा है और समाज को भी एक शिक्षा दिए हैं कि फिजूल खर्ची से बचें और जो श्राद्ध व्राद्ध में भी मृत भोज का ये भैया बहिष्कार करते हैं, इस पर कुछ बोलिए।
जैसे देखिए, मैंने कई लोगों को जब मेरे पास आमंत्रण पत्र आता है, इनविटेशन कार्ड, मैं अपने गांव का ही दो तीन का आदमी का आ, मतलब बता रहा हूँ कहानी कि वो अपने माता पिता के डेथ में दो दो तीन तीन कट्ठा ज़मीन बेचना पड़ गया। आज उनके बच्चे भूमिहीन है, आवास हम दे चुके हैं उनको, लेकिन आवास बनाने के लिए उनके पास जगह नहीं है। तो हम समाज में आने वाले युवा पीढ़ी के लोगों को कहना चाहेंगे कि ये सब अंधविश्वास और पाखंड है। किसी के मृत्यु भोज कर देने से किसी के आत्मा को शांति नहीं मिलती है। विज्ञान की ओर बढ़े, अंधविश्वास से मुक्ति पाए।
मेरे दोस्तों, इनका कहना है कि ये अपना शादी में खुशी से आज जैसे बहुभोज है तो खुशी से जो इच्छा अपना खर्च कर रहे हैं, उसी तरह इनका कहना है कि जैसे मृत भोज करते हैं, श्राद्ध करते हैं, तो उसमें भी जो खुशी है ये समाज के दबाव से कि इतना दो लाख का ये करना है खर्चा, इतना करना है, वो नहीं हो, इनका ये कहना है। और इनका जैसा सोच है कोई मतलब कि और भी समाज में सबका सोच हो, समाज बदले। और मैं ज़्यादा क्या बोलूँ, awaaz Jamui चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करने में कमी न करें। जय हिंद, जय भारत।